सबसे पहले MS Excel स्टार्ट करने का जो तरीका है वो है आप स्टार्ट मेनू पर क्लिक करें और ऑल प्रोग्राम्स में जाएं। यहाँ पे आपको माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का एक फोल्डर दिखाई देगा, इसको ओपन करें क्योंकि हमारा MS Excel Microsoft Office का ही एक पार्ट है। इसको हमने स्टार्ट किया तो यहाँ पे आपको मिलेगा Microsoft Excel 2010। आप यहाँ से स्टार्ट कर सकते हैं या फिर आप चाहें तो एक शॉर्ट कमांड है MS Excel को स्टार्ट करने की, आप उसको भी यूज़ कर सकते हैं। कीबोर्ड से विंडो की प्रेस करके आर को प्रेस करते हैं तो एक रन बॉक्स ओपन होता है। इस रन बॉक्स में आपको लिखना है E X C E L, Excel का केवल Excel ही लिखेंगे, MS Excel नहीं लिखेंगे, Microsoft Excel नहीं लिखेंगे, केवल Excel लिखेंगे और एंटर करेंगे या फिर ओके कर देंगे तो आपका Excel जो है वो स्टार्ट हो जाता है। देखिए, Excel स्टार्ट करने के बाद ये जो विंडो आपके सामने खुली हुई होती है तो इसको हम थोड़ा सा समझ लेते हैं एक बार। सबसे ऊपर ही ऊपर जो दे रखा है आपको, जो रेड लाइन दिखाई जा रही है, ये कहलाता है आपका टाइटल बार। और इसी टाइटल बार के आपको सेंटर में जो दिखाया जा रहा है यानी बुक वन, बुक वन का मतलब है कि हमारी जो वर्कशीट, जो हमारी जो फाइल है, जो हमारी Excel की जो फाइल है, जो हम फाइलें बनाते हैं, वो सारी फाइलें वर्कबुक कहलाती है। यानी Excel में आप कोई भी फाइल जब बनाते हैं तो वो वर्कबुक कहलाती है। और बुक वन इसलिए दिखाया गया है क्योंकि हमने एक ही वर्कबुक अभी ओपन की है तो बुक वन है। नेक्स्ट हम और भी कोई ओपन करेंगे तो यहाँ पे बुक टू दिखाया जाएगा। ये बुक वन तब तक दिखाई देगा जब तक आप इस फाइल को सेव नहीं कर देते। जब आप इस फाइल को सेव कर देंगे, जब इस वर्कबुक को सेव कर दी जाएगी तो जिस नाम से आप सेव करेंगे उसी नाम से ये पहचानी जाएगी। और जब तक आप सेव नहीं करते हैं तब तक ये बुक वन नाम से ही दिखेगी। तो ये तो हुआ हमारा ऊपर टाइटल बार। इसमें आपको लेफ्ट साइड में ये क्विक एक्सेस टूल बार का ऑप्शन भी दिया गया है। इसमें कई सारे ऑप्शंस अप्लाई किए गए हैं। अगर आप डायरेक्टली नई फाइल खोलना चाहें, अपनी फाइल को सेव करना चाहें, अंडू रीडू को यूज़ करना चाहें तो सारे आइकन यहाँ पे सेट किए हुए हैं। और भी अगर आप सेट करना चाहते हैं तो इस ऑप्शन को ओपन करेंगे तो यहाँ पे सारे ऑप्शन अप्लाई कर सकते हैं ये। और जो आपको यहाँ पे अप्लाई किए हुए दिख रहे हैं, यानी ये यहाँ पे दिए गए हैं नई फाइल खोलने के लिए सेव का, अंडू रीडू का, या ओपन का भी देना चाहे तो यहीं पे ओपन का, तो कोई भी फाइल ओपन करनी है Excel की तो डायरेक्टली यहीं से ओपन कर लेंगे। तो ये क्विक एक्सेस टूल बार है लेफ्ट साइड में। और राइट साइड में अपनी ही फाइल को मिनिमाइज करना है, उसको क्लोज करना है तो ये आइकन दिए गए हैं।
उसके बाद नीचे दे रखे हैं file, home, insert, page layout, ये सारे अलग अलग जो है मेनू बार्स हैं और हर एक मेनू बार के नीचे जो ऑप्शंस जो दिखाए जा रहे हैं ये कहलाता है आपका पूरा रिबन। इसमें अलग अलग छोटे छोटे ब्लॉक्स बने हुए होते हैं, जैसे क्लिपबोर्ड का है, होम मेनू का जो आप जब रिबन देखते हैं या उसके जो ऑप्शंस देखते हैं वो अलग अलग ब्लॉक्स के रूप में है, जैसे क्लिपबोर्ड है, फॉन्ट है, अलाइनमेंट का है, नंबर है। वैसे ही इंसर्ट में भी आपको दिखेगा ये सारे। तो ये जहाँ पे ऑप्शन खुलते हैं, जब भी हम किसी मेनू बार पे क्लिक करते हैं तो जो ऑप्शन यहाँ पे दिखाए जाते हैं वो खुलते हैं रिबन पे। ये रिबन है आपका। कई बार आपको रिबन हाइड करना है, शो करना है, तो हम यहाँ पे क्लिक करते हैं इस वाले ऑप्शन पे, तो ये देखिए रिबन हाइड हो जाता है। वापस उसी को क्लिक करते हैं तो रिबन शो हो जाता है। या फिर दूसरा तरीका है, यहाँ पे इस स्पेस पे टॉप पे अपना राइट क्लिक करें और यहाँ से भी हम कर सकते हैं इस रिबन के ऊपर मिनिमाइज द रिबन कर देंगे तो ये रिबन मिनिमाइज हो जाता है। वापस उसी को क्लिक करते हैं तो वापस वो शो हो जाता है। या फिर ये आइकन जो दे रखा है उस पर हम जाके रिबन को हाइड या शो कर सकते हैं, या फिर कंट्रोल F1 भी कर सकते हैं। इसके अलावा नीचे जो दे रखा है, देखिए एक बहुत बड़ी शीट होती है। वर्कबुक के अंदर जो पेजेस होते हैं वो शीट के रूप में होते हैं। इसमें पेजेस नहीं होते हैं, इसमें शीट्स होती हैं, जिसमें ये कुछ छोटे छोटे ब्लॉक्स आपको बने हुए दिखाई देते हैं। और शीट डिफ़ॉल्ट रूप में तो तीन होती है, अगर आप और चाहें तो और इंसर्ट कर सकते हैं। जब भी आप Excel की वर्कशीट स्टार्ट करेंगे तो तीन शीट आपको इसमें दिखाई देगी। इसके अलावा देखिए हम Excel में क्या-क्या काम कर सकते हैं। तो Excel किस लिए यूज़ किया जाता है, तो Excel में बैलेंस शीट बनाई जा सकती है, टोटल निकाले जा सकते हैं, बिल बनाए जा सकते हैं, मार्कशीट बनाई जा सकती है, सैलरी स्लिप बनाई जाती है, जिसमें हमें कोई भी टेबल वर्क जो करना है उसके लिए Excel बहुत ही परफेक्ट सॉफ्टवेयर माना जाता है। और Microsoft Excel जो है उसको हम स्प्रेडशीट एप्लीकेशन भी कहते हैं, इसलिए इसमें हमारा जो काम है वो बहुत ही परफेक्टली हो सकता है। इसमें ये सारी ग्रिड लाइन बनी हुई है। इस ग्रिड लाइन में हमें अपना कोई भी वैल्यू वगैरह ऐड करके हमें अपना वर्क करना होता है। इसमें अलग से ये ग्रिड लाइन बनाने की ज़रूरत नहीं है। एम एस वर्ड में जब हम कोई भी टेबल बनाते हैं तो उसमें एक ग्रिड लाइन बनानी पड़ती है, लेकिन Excel में ये सारी ग्रिड लाइन आपके पास बनी हुई है। इन Excel में आपके पास जो एक शीट दिखाई दे रही है इसमें बहुत सारे छोटे-छोटे ब्लॉक्स हैं और इसमें कुछ अल्फ़ाबेट भी आपको नज़र आ रहे हैं, कुछ न्यूमेरिक डेटा भी दिखाई दे रहे हैं। इनका यूज़ क्या है और ये क्या है वो जानते हैं। देखिए जो आपको वर्टिकली जो अल्फ़ाबेट में दिखाया जा रहे हैं, जो वर्टिकली आ रहे हैं वो हैं आपके इस एक शीट के कॉलम। ये कॉलम है जो वर्टिकली आ रहा है, और जो न्यूमेरिक है वो है जो हॉरिजॉन्टल जा रहा है वो है आपके रो।
ये देखिए ये रो है, यानी कुछ इसमें रोज दी गई हैं, कुछ इसमें कॉलम्स दिए गए हैं और उसी रो और कॉलम से मिलके बनता है एक सेल। यानी ये एक सेल रिप्रेजेंट कर रहा है एक कॉलम को और एक रो को। यहाँ पे दो चीज आपको और दिखाई जा रही है, ये है एड्रेस बार जिसको हम नेम बॉक्स भी कहते हैं, और इस सेल को यानी जहाँ भी हम कर्सर रखते हैं वो सेल जो है उसमें दो रिलेटिव दिखाए जाते हैं, एक उसका कॉलम एक उसका रो। तो उसका एड्रेस बनता है एफ सेवन। पहले कॉलम शो होता है और फिर रो शो होती है। जहाँ भी आप कर्सर रखेंगे, जैसे अभी हमने यहाँ कर्सर रखा जे वाले कॉलम पे, तो जे और 40 यानी दोनों ही ये सेलेक्टेड है। इसका मतलब ये है कि इस सेल में एक कॉलम और एक रो दिया गया है, तो आंसर बनता है, यानी आपका इसका जो एड्रेस बनता है वो है जे फोर्टी। इस तरह से तो एक कॉलम और एक रो से मिलकर बना है आपका एक सेल। अब कितने सेल और कितने रो हैं वो भी जानते हैं, उससे पहले हम इसके बारे में भी डिस्कस करते हैं जिसको हम कहते हैं फॉर्मूला बार। जब भी आप कहीं भी, भी अपना सेल पे कर्सर रखते हैं तो सेल का एड्रेस तो नेम बॉक्स में आता है, लेकिन एक सेल में जो भी टाइप किया जाता है, कोई भी वैल्यूज टाइप की जाएगी तो वो दिखेगी आपकी फॉर्मूला बार में। जैसे हम यहाँ पे कोई भी नाम लिखते हैं, ये हमने नाम लिखा तो ये आपको यहाँ पे दिखाया जा रहा है इस फॉर्मूला बार में। तो इस तरह से फॉर्मूला बार में आपको उस सेल में जो भी वैल्यूज आप लिखते हैं वो शो करता है यहाँ पे फॉर्मूला बार में। ये देखिए कुछ इस तरह से। तो ये है नेम बॉक्स और ये है फॉर्मूला बार। ये सिर्फ एड्रेस दिखाएगा उस सेल का, लेकिन ये उसमें क्या डेटा ऐड किया हुआ है वो शो करता है। उसके बाद बात करते हैं हम नीचे का जो पोर्शन जो दे रखा है, ये है टास्क बार। टास्क बार या स्टेटस बार हम दोनों ही कह सकते हैं। अपने प्रोग्राम को मिनिमाइज करने के लिए ये ऑप्शन दिया गया है। अगर हम इस प्रोग्राम को मिनिमाइज करना चाहते हैं तो इस आइकन पे क्लिक करेंगे तो ये मिनिमाइज हो जाएगा, वापस उसी पे क्लिक करेंगे तो वो मैक्सिमाइज हो जाता है। स्टार्ट का बटन भी आपको यहीं पे दिखाई देता है। उसी के राइट साइड में आपको दिया गया है सिस्टम ट्रे। तो सिस्टम ट्रे में छोटे छोटे जो ऑप्शन, डेट और टाइमिंग और पेज का स्केल कम या ज़्यादा करने के लिए जो ऑप्शन आपको दिए गए हैं वो सिस्टम ट्रे पे रहते हैं। अगर हमें जूम साइज़ इसकी बढ़ानी है तो जूम साइज़ यानी हमें यहाँ पे प्लस पे अगर हम क्लिक करते हैं तो ये जूम इन होता है, यानी आप अपने पेज का स्केल बढ़ाना चाह रहे हैं। और जूम आउट करेंगे तो इस माइनस वाले आइकन पे क्लिक करेंगे तो ये जूम आउट हो जाता है। तो इस तरीके से हमें अपने पेज का स्केल कम या ज़्यादा करना है तो हम यहाँ से कर सकते हैं। नॉर्मली तो 100% रहता है।
इसके अलावा नेक्स्ट हम बात करते हैं हमारे Excel की एक शीट में कितने रो और कॉलम होते हैं। यानी अगर हम Excel की एक शीट की बात करते हैं तो Excel की एक शीट में कितने रो हैं। अब हम रो काउंट करना चाहते हैं तो रो काउंट करने के लिए देखिए इसमें एक Excel की शीट में दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर रो होते हैं, लेकिन हम चेक करना चाहते हैं कि कितने हैं टोटल। तो वन पे क्लिक करके कंट्रोल के साथ डाउन एरो की प्रेस करें, जो सबसे लास्ट वाली रो में हम आ, जा, आ जाते हैं, जो करीब दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर है। एक शीट की अगर हम बात करें तो इतने इसमें रो दी गई होती है। वापस हमें बैक जाना है तो कंट्रोल के साथ अप एरो की करेंगे तो वापस हम बैक आ जाते हैं। उसके बाद अगर इसमें हम कॉलम भी चेक करना चाहें तो कॉलम कितने दिए गए होते हैं, तो ये जो वर्टिकली है ये सारे कॉलम है। कॉलम काउंट करने के लिए हम स्टार्ट पे अपना कर्सर रखते हैं, कंट्रोल के साथ राइट एरो की प्रेस करते हैं, जो करीब सोलह हज़ार तीन सौ चौरासी इसमें कॉलम्स दिए गए होते हैं। अल्फ़ाबेट में है इसलिए न्यूमेरिक में पता नहीं चल रहा, बाकी सोलह हज़ार तीन सौ चौरासी इसमें कॉलम दिए होते हैं। वापस हमें बैक आना है तो कंट्रोल के साथ हम लेफ्ट एरो की प्रेस करेंगे, वापस हम बैक आ जाते हैं। ये तो रो और कॉलम की बात हुई, लेकिन टोटल शीट कितनी होती है तो Excel में टोटल शीट होती है दो सौ छप्पन, टू हंड्रेड फिफ्टी सिक्स इसमें शीट्स होती हैं। तो इस तरह से हम अपने Excel में बहुत सारा डेटा फीड कर सकते हैं। Excel में ना तो शीट कम पड़ती है और ना ही एक शीट में रो और कॉलम कम पड़ते हैं, क्योंकि बहुत सारी वैल्यूज इसमें ऐड की जा सकती है। तो ये था हमारा Excel का Introduction. Introduction समझना बहुत ज़रूरी है। जब हम Introduction समझते हैं तभी हम Excel में आगे काम कर पाएंगे।